हेलो दोस्तों V S agri helping channel के माध्यम से आज हम फिर आपको एक ऐसी वीडियो बनाने जा रहे हैं और ऐसी वीडियो दिखाने जा रहे हैं जिससे कि आपकी आलू की फसल में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। क्योंकि दोस्तों आज के समय अब देखें तो आज हमारा आलू जो है ज़्यादातर सिक्सटी डेज़ के आसपास पहुंच चुका है, यानी मतलब साठ दिन के समथिंग पहुंच चुका है, जिसमें कि आपने देखा ही होगा बहुत सारे प्लॉटों में प्रॉब्लम्स आ रही हैं। उस प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन करने के लिए आज हम फिर से एक बार बी एस Agri Helping के माध्यम से आपको जानकारी देने जा रहे हैं। तो दोस्तों हमारे चैनल के माध्यम से आपको ऐसी ऐसी जानकारी मिलती है जो कि आपको अदर चैनल के माध्यम से समय के अनुसार नहीं मिल पाती होगी। दोस्तों हमारे साथ बनने के लिए मैं फिर से एक बार आपका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ और दोस्तों हमारे साथ बने रहेगा लंबे समय तक आपको बहुत सुविधाएँ मिलने वाली हैं। तो दोस्तों हमारे चैनल के माध्यम से आपको बहुत सारी ऐसी जानकारी मिलेगी जो आपको अदर चैनल के माध्यम से नहीं मिलेगी। चलिए दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आलू की फसल के बारे में, जो कि आपने देखा ही होगा कि जो हमारी आलू की फसल है उसमें अभी मतलब पत्तियों पे आपने नीचे वाली जो हमारी निचली सतह की पत्तियाँ होती है, जैसे कि बात करें जो नीचे वाली पत्तियाँ होती है जड़ के पास वाली, तो उसमें आपने देखा होगा दोस्तों कि निचले नीचे पत्तियाँ जो होती है वो काली काली पड़ती हुई नज़र आती होगी। यानी मतलब दोस्तों कि आप देखेंगे तो उसमें चित्ती सी नज़र आएगी, जैसे कि मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ वीडियोज़ में भी, प्लस आपको एक फ़ोटो साइड से दिखाऊंगा। तो दोस्तों आपने देखी होगी कि नीचे जो पत्तियाँ होती हैं, निचली पत्तियों पे चित्ती सी बनने लगती है। दोस्तों ये क्या कारण होता है और क्या वजह होती है, इसको हम क्या बोल सकते हैं? कुछ लोग दोस्तों इसके लिए अर्ली ब्लाइट भी बोलते हैं, लेकिन दोस्तों ये अर्ली ब्लाइट इसको नहीं बोल सकते। अर्ली ब्लाइट की भी मैं आपको कंडीशन फ़ोटोज़ दिखाऊंगा, अर्ली ब्लाइट की कंडीशन क्या होती है और अपना जो अभी पत्तियों पर जो आ रहा है उसके लिए क्या बोलेंगे। तो दोस्तों इसके लिए बैक्टीरिया ब्लाइट बोलेंगे, यानी मतलब अर्ली ब्लाइट नहीं बोल सकते, क्योंकि दोस्तों ये जो आती है कंडीशन में उसके बारे में भी आपको जानकारी दे देता हूँ। तो दोस्तों आपने देखा होगा प्लॉट के अंदर जो निचली सत, निचली पत्तियाँ होती हैं उन्हीं पे आपने देखा होगा कि चित्ती सी बनती हुई नज़र आती है, काली काली हमारी पपड़ी सी बन जाती है पत्तियों पे। उसके लिए आपको क्या लगाना चाहिए और ये क्यों बनती है, मैं उसके बारे में आज आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों आपने देखा होगा जो हमारी आलू की फसल होती है उसमें जब कभी-कभी आपने देखा होगा जो खेत कमज़ोर होते हैं, या मतलब सॉइल के अंदर जो मिट्टी होती है, हमारी मिट्टी में कमज़ोरी महसूस होती है, उसको पूरे पोषक तत्व तो ना मिलने की वजह से या उसका पीएच मान डाउन या अप होने की वजह से वहाँ पे क्या होता है, आपकी फसल पूरी तरह से न्यूट्रिशन नहीं ले पाती, पूरी तरह से पावरफुल नहीं बन पाती। तो वहाँ पे आपको क्या है, पौधे में भी कमज़ोरी महसूस होने लगती है। और जहाँ पे कमज़ोर व्यक्ति होगा वहाँ पे क्या होता है दोस्तों कि वहाँ पे कमज़ोरी होने के कारण वहाँ पे बीमारियाँ ज़्यादा फैलने लगती हैं। तो वही कारण अपनी फसल में बनता है कि अभी आपने देखा है जो काली काली चित्ती जो बन रही है वो उसी कारण की वजह से बन रही है। सेकंड वजह एक और होती है इसकी दोस्तों, मैं आपको बताऊं कि सेकंड वजह क्या होती है, जब आप पानी लगाते हैं अगर आपने पहला पानी दिया, उसके बाद सेकंड पानी दिया, तो अगर आपने जो सेकंड पानी लगाया, पहला जब भी आपने लगाया, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कब लगाया आपने, लेकिन जो सेकंड आपने लगाया वो पानी आपको बिल्कुल मीडियम पानी लगाना चाहिए, ना कि दोस्तों ज़्यादा लगाना चाहिए ना कि कम। दोस्तों कुछ लोग अब वहाँ पे क्या करते हैं, बहुत हल्का पानी देते हैं, सेकंड पानी या थर्ड पानी जो लगाते हैं, तीसरा पानी, वहाँ पे बहुत हल्का पानी कर देते हैं, तो वहाँ पे क्या है आपकी फसल में चित्ती बननी स्टार्ट हो जाती है। क्योंकि दोस्तों जो हमारी फसल होती है, फसल के लिए जब तक भरपूर मात्रा में पानी नहीं मिलेगा तब तक वो प्रोडक्शन नहीं दे सकती है, नहीं है। तो और अगर बात करें दोस्तों, जब हल्का पानी मिलेगा तो क्या है, उस जो हमारे मिट्टी के अंदर जो न्यूट्रिशन है वो पूरी तरह से नहीं मिल पाते, और जब तक पानी पूरी तरह से नहीं मिलेगा, उसकी प्यास नहीं बुझेगी, तब तक वो खुश्की लेने लगता है। यानी मतलब पौधे के अंदर खुश्की जब महसूस होती है, पानी की कमी महसूस होती है, जैसे हमारे बॉडी के अंदर क्या होता है कि आपने देखा ही होगा दोस्तों कि हमारे बॉडी के अंदर जो होती है वो खुश्की सी महसूस होती है, तो वहाँ पे बहुत मतलब दिक्कतें महसूस होने लगती हैं। उसी प्रकार पौधे के अंदर जब खुश्की महसूस होती है तो वहीं से पत्तियों पे आपने देखा होगा किनारों से, साइडों से वहाँ पे चित्ती सी नज़र आएगी आपको, पपड़ी सी काली काली नज़र आएगी। तो उसके लिए दोस्तों मैं कंट्रोल के बारे में भी बताने वाला हूँ। तो मैं सबसे पहले कहना चाहूँगा कि अपने पहले तो अगर आपकी मिट्टी में कमज़ोरी महसूस कमज़ोरी है तो वहाँ पे आप मिट्टी का सुधार कीजिएगा। अदरवाइज़ अगर बात करें दोस्तों तो पानी आप सही मात्रा में दीजिए, यानी मतलब आपको जो पानी देना है दोस्तों आधी नाली भर के देना है। जो हमारी जैसी नाली होती है दोस्तों, उसको आपको आधी नाली देना है, उससे कम नहीं देना है, मतलब आधी नाली से कम मत दो, तो वहाँ पे आपकी फसल आपको सेव रहेगी। यानी मतलब हमारा जो पानी है, कहने के मतलब जो हमारी कूड़ी होती है वो पूरी तरह से ऊपर तक सीलन आ जाए, यानी मतलब सील जाए। ये नहीं कह रहा हूँ कि पूरा ज़्यादा भी मत भर देना, वरना नुकसान भी हो सकता है, ठीक है। अदरवाइज़ अब दोस्तों बात करते हैं इसके कंट्रोल के बारे में। कंट्रोल आपको किस तरह करना है, कौन सी स्प्रे लगानी है। दोस्तों बहुत सस्ते में आपका उपाय मैं बताने वाला हूँ और ये मेरा ट्रायल किया हुआ है दोस्तों, आप इस तरह लगा सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताऊं दोस्तों, इस पर आपका कॉपर ऑक्सीक्लोराइड बहुत अच्छा काम करता है, जिसको आप ब्लू कॉपर के नाम से भी ले सकते हैं। दोस्तों ब्लू कॉपर के नाम से आता है, उसको आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड को लीजिएगा, उसी के साथ में एक और फंजीसाइड ले लीजिएगा जो कि सिस्टमेटिक फंजीसाइड हो, यानी मतलब थाइपोनेट मिथाइल भी ले सकते हैं, जो कि आपको रोको नाम से बायोस्ट्रीट का मिल जाएगा, ठीक है। तो दोनों का कॉम्बिनेशन मिक्स करके आप अपने खेत के अंदर लगा दीजिए। दोस्तों मैं आपको डोज भी बता देता हूँ एक बार। ब्लू कॉपर आपको लेना है 300 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, और आपको थाइपोनेट मिथाइल लेना है 300 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, यानी मतलब 2 ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से आपको लेना है, ठीक है। दोनों का कॉम्बिनेशन मिक्स करके और उसको सिलिकॉन स्टिकर के साथ में आप स्प्रे दे दीजिएगा, ठीक है। आपकी हंड्रेड परसेंट ये जो आपकी काली पपड़ी जो बन रही है वो आपकी वहीं के वहीं रुक जाएगी। और समय के अनुसार आप पानी को खुशक मत होने दीजिएगा खेत में, अगर खुश्की अगर आ जाएगी तो वहाँ पे और ज़्यादा प्रॉब्लम्स बढ़ जाएंगी। तो दोस्तों मेरा कहना यही है कि आप ये स्प्रे तो लगाएंगे ही, इससे तो आपको कंट्रोल मिलेगा पूरी तरह से। अदरवाइज़ मैं बता रहा हूँ आपको कि आप पानी समय के अनुसार लगाइएगा, आपकी फ़सल में कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएँगी, ठीक है। अभी तुषार भी पड़ने वाला है तो तुषार के लिए भी आपको क्या करना है दोस्तों, समय हल्का हल्का आप पानी लगाते रहेंगे तो आपका तुषार से भी पौधा बचा रहेगा। तुषार से बचाने का सबसे मेन उपाय हमारा यही रहता है कि पानी से ही हम बचा सकते हैं, अदर किसी से नहीं। तो चलिएगा दोस्तों, आज की हमारी जानकारी आपको कैसी लगी और आप जानकारी लेते रहिएगा हमारे चैनल के माध्यम से, नई नई जानकारी हम देते रहते हैं समय के अनुसार। बी एस Agri Helping आपके साथ बना है और आप हमारे साथ बने रहिएगा। चलिएगा दोस्तों, मिलते हैं फिर एक बार नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।